पानी में तैरते वक्त इन लोगों पर कुछ शार्क हमला कर देती है। वो लोग वहाँ से निकलने की कोशिश करने लगते हैं, लेकिन उनकी रस्सी टूट जाती है, क्योंकि वो एक समय पर एक ही इंसान का वज़न सह सकती थी, जिसके बाद शार्क उन लोगों को काट खाते हैं, क्योंकि रस्सी टूट गई थी तो ऊपर जाने का कोई रास्ता नहीं था। तो फिर बचे हुए लोग खुले समुद्र में आ जाते हैं, तभी उन्हें एक नाव नज़र आती है, जिस पर बैठा एक आदमी पानी के अंदर खून डाल रहा था, ताकि नाव के नीचे मौजूद लोग शार्क्स को देख सके। वहाँ पर काफ़ी सारी शार्क्स इकट्ठा हो जाती है। अचानक से वो लड़कियाँ वहाँ पर आकर मदद मांगने लगती है, उनके पीछे से एक शार्क आकर उन पर हमला करने लगती है। नाव के सभी लोग फ़ौरन उनको बचाने के लिए जाते हैं। वो एक लड़की को तो बचा लेते हैं, लेकिन दूसरी लड़की को एक शार्क खींचकर अपने साथ ले जाती है। वो लड़की अपने दोस्त को बचाने के लिए एक फ्लेयर गन को उठाकर पानी के अंदर कूद जाती है और शार्क पर गोली चला देती है, जिसकी वजह से शार्क काफ़ी घायल हो जाती है और उसकी दोस्त को छोड़ देती है। वो जल्दी से अपनी दोस्त को नाव पर चढ़ा देती है, लेकिन इस बार वो शार्क उसे ही पकड़ लेती है। वो शार्क के मुँह में थी, उसके शरीर से काफ़ी सारा खून बहने लगता है। तभी वो अपने लॉकेट से शार्क को मारने लगती है। शार्क यहाँ पर घायल होकर उस लड़की को छोड़ देती है और अब वो भी अपनी जान बचाकर नाव के ऊपर आ जाती है।